बिना किसी झंझट के इंस्टेंट आप बनाइए ये शरबत। बहुत ही ठंडा भी बोलते हैं इसे, ठंडाई बोल दीजिए। ये मैंने बनाई है ठंडाई और instant thandai बनाई है, कोई झंझट नहीं करना है। आप किसी को झंझट लगता हो क्या क्या ले हैं, क्या किसी के पास कोई इंग्रेडिएंट हो नहीं हो, तो आप ये instant thandai बना सकते हो। आप मार्केट से ला सकते हो, बहुत ही ईजिली बन जाती है। जिस किसी को बिल्कुल भी नहीं बनाना आता होगा वो भी इस ठंडाई को बना लेगा। तो बने रहिए वीडियो में, वीडियो को स्किप मत करिएगा।
Hi hello guys, welcome to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक रेसिपी आपके साथ में करने वाली हूँ शेयर, जो भी है समर सीजन की। और समर सीजन में अच्छी अच्छी रेसिपी बनाना तो बनता ही है, ठंडा ठंडा कुछ कुछ खाने का मन करता रहता है। तो इसी तरह की रेसिपी आपके साथ मैं करूँगी शेयर। अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो
तो देखिए गाइस, ये ली है मैंने गोपाल जी की ठंडाई, बादाम पिस्ता इलायची वाली ठंडाई है। ये मार्केट में इजीली मिल जाती है। जिस किसी को बिल्कुल भी ठंडा नहीं बनाना आता है, शरबत बोलते हैं, शरबत भी बोलते हैं, तो ये बहुत ही इजीली बन जाता है, मार्केट में मिलता है। आप इसको लेके आ सकते हो और बहुत ही इजीली से आप बना सकते हो। हर किसी के पास हर सामान अवेलेबल नहीं होता है, तो इसमें सब कुछ मिला हुआ है, प्रीमिक्स है ये, और ये ला के आप घर पे इजीली बना सकते हो। तो ये मैंने ला रखी है, जब मैं मेरे को कभी टाइम नहीं मिलता है तो मैं बच्चों को बना के दे देती हूँ। इससे तरोताज़गी महसूस होती है। जैसे हम बाहर से आते हैं तो इसका बनाते हैं, इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी होता है। और इसको आप इंस्टेंट, यानी जब भी आपका मन करे, जब भी आपके घर में यदि कोई मेहमान आ जाए तो आप तुरंत तुरंत ये बना सकते हो। इसमें कोई झंझट नहीं है। आप ये लो वो लो, कई कई टाइम क्या होता है कि हमारे पास सामान नहीं होते हैं और हम नहीं बना पाते, और हमारा मन भी करता है कि क्यों ना ठंडाई बना लेते होता तो, तो आप ये ला सकते हो, ये पैकेट गोपाल जी का ठंडाई का ला सकते हो, और भी कई तरह की आती है तो ला सकते हो। इससे क्या है कि इंस्टेंट ये बहुत मतलब पाँच से दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है, कोई झंझट नहीं है। तो मैं इसको खोल के दिखा रही हूँ, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, बहुत ही सस्ता आता है, ज़्यादा महंगा बिल्कुल भी नहीं आता। मार्केट से ले आइए। और आप जैसे आपके पास दूध होना चाहिए, बॉईल किया हुआ दूध और ठंडा हो रखा हो फ्रिज में चिल्ड वाला, उसमें मिलाइए और बनाइए। मैं बताऊंगी आपको किस तरह से बनाना है। तो इस तरह की पैकेजिंग कुछ आती है। तो ये देखिए, इसके अंदर एक पैकेट होता है, इसके अंदर पूरा प्रीमिक्स होता है, इसका ठंडाई का होता है पूरा। तो आप ये ला सकते हो ऑलरेडी, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही सही होता है। जो आपको बाहर दिखा रखे सब सामान इसमें मिले हुए होते हैं। कई बार हमारे पास सब सामान नहीं होते हैं तो आप ये बना सकते हो इजीली, कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है। तो हम इसके लिए लेंगे एक, मैं एक घंटी ले रही हूँ, लोटा भी बोलते हैं इसमें मैं दूध डाल दे रही हूँ, चिल्ड दूध है, बिल्कुल ठंडा दूध है, एक गिलास डाल दिया है। तो इसमें दो गिलास मैं चिल्ड दूध डाल दूँगी, बिल्कुल ठंडा दूध ले आपको लेना है। जब कभी भी आपका मन करे यदि पीने का कुछ ठंडा या आपके घर में कोई मेहमान भी आ जाए तो आप इस तरह से बना सकते हो, कोई झंझट नहीं है। आप ये लो वो लो, आप बस एक प्रीमिक्स लीजिए, आपके पास होना चाहिए। तो एक मैंने एक कटोरी, छोटी कटोरी है तो ये दो चम्मच मान लीजिए, तो चार चम्मच के लगभग मैंने ये पाउडर ले लिया, thandai का पाउडर ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल दिया है। अब मैं एक रई सी लूँगी ये, तो ये बिलोने वाली रई है, जो हम दही बिलोते हैं वो वाली है, तो उससे मिक्स कर लेंगे। इससे क्या है कि जो thandai होती है बिल्कुल रिचनेस जैसी दिखेगी, अच्छी दिखेगी, इसलिए हम इससे कर रहे हैं। पर जो ये बिलोने वाली ठंड है जिससे मैं अच्छे से नहीं कर पाई, तो मैं विक्सर, विक्सर होता है हाथ हैंड विक्सर, तो उससे ही मैं कर रही हूँ। इससे अच्छे से जैसे हम इस तरह से फ्लो, फ्लो मौसम में होएगा ये, तो ये thandai है जो थिकनेस रिचनेस जैसी दिखेगी, इसलिए हम इससे मिला रहे हैं। अच्छे से मिला लेना है, घुल मिल जानी चाहिए जब भी आपकी thandai बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस इसमें कुछ नहीं करना है, आपको ये प्रीमिक्स डाल देना है दूध में। और फिर अब मैं क्या करूँगी, मैं चीनी डालूँगी। चीनी अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख के डालेगा, ज़्यादा ही होनी चीनी, चीनी ज़्यादा ही होनी चाहिए जब भी अच्छी लगती है। तो मैंने चीनी डाली है, आप चाहो तो जैसे खांड भी डाल सकते हो, या जैसे आती है मिश्री का बुरा बनी हुई होती है वो भी डाल सकते हो, वो भी ठंड करती है। और ये thandai बहुत ही ज़्यादा ठंडा ठंडी होती है, हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो देखिए हमारी बन के रेडी हो गई है और मैं सर्व कर दे रही हूँ दो गिलास में। तो देखिए आपको कोई भी झंझट नहीं है, आप जैसे चिल्ड दूध होना चाहिए और उसमें प्रीमिक्स मिला दीजिए और फिर इसको मिला लीजिए, अच्छे से फेंट लीजिए और मिला बिलो लीजिए अच्छे से, और आपका बन के रेडी है ठंडा ठंडा शरबत। और भी मैंने शरबत की रेसिपीज घर पे बनाने वाली वीडियो शेयर की है, आप सभी ने नहीं देखी हो तो प्लीज़ जाके देख लीजिएगा। उन्हों लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, यदि आपने नहीं देखा हो, यदि घर पे ही बनाना हो, आपको प्रीमिक्स नहीं लाना हो, तो वो वीडियो भी मैंने शेयर किए हुए हैं। तो ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी और हमारा समझाने का तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो वो भी पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। और आपको यदि कोई डाउट हो तो वो भी आप पूछ लीजिएगा, मैं आपका क्लियर कर दूँगी। और भी मैंने शरबत की रेसिपी शेयर की है घर पे होममेड बनाने वाली, तो वो भी आप जाके देख देख सकते हो, वो मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया है। उन्हों लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आज तो मैंने गोपाल जी की thandai इंस्टेंट वाली बना के बताई, आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, ओके बाय।